मैं तपन कुमार झा आप सभी का बहुत स्वागत करता हूँ हमारे आज वीडियो में, जिसमें आज बात करने वाला हूँ एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में कि ये वीडियो होने वाली बहुत खास सबके लिए कॉमन है, क्योंकि ये एक network administrator अगर ये जाना जाता है कि भाई मेरे नेटवर्क के अंदर कौन सी ऐसी सर्विसेज है जो कोई हैकर उसका मिसयूज कर सकता है, तो उस कंडीशन में ये वीडियो होने वाली काफ़ी स्पेशली ये आपके लिए भी काम आएगा। अगर आप मैनुअल पेन टेस्टिंग करते हैं किसी आईपी एड्रेस के ऊपर, तो क्या एक बेसिक स्टेप है जिसके थ्रू आप आइडेंटिफाई कर सके कि भाई मेरे नेटवर्क के अंदर ऐसी कौन सी सर्विस है जिसके ऊपर कोई भी आके अटैक कर सकता है। तो बेसिकली इसके अंदर मैं बात करने वाला हूँ आज nmap के बारे में, nmap के यूजफुल कमांड्स जो बेसिकली आपको हेल्प करेंगे आपके नेटवर्क के इंफ्रास्ट्रक्चर को आइडेंटिफाई करने में कि कौन सा सिस्टम मेरा जो है ना वो शायद आगे फ्यूचर में जाके कोई एक्सप्लॉइट कर सकता है, या फिर कौन सा ऐसा पोर्ट है, कौन सा ऐसा वर्जन है जो मेरे लिए थ्रेट हो सकता है आगे फ्यूचर में जाके। So security point of view से ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगी, प्लीज आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना अगर अच्छी लग रही है तो। उसके अलावा जो लोग हम हमसे वन टू वन कोर्स करना चाह रहे हैं तो मैंने फॉर्म दे रखा है चैट बॉक्स में, जाके आप उसको भर सकते हैं मेरे साथ में वन टू वन कोर्स करने के लिए। चलिए ठीक है, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उसके अलावा हम जो अभी एक लाइव क्लास ले रहे हैं वो ले वो ले रहे हैं हम लोग Cyber Kaksha के ऊपर, ठीक है ना। Cyber Kaksha हमारा यूट्यूब चैनल है नया वाला, उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। उसके क्लास की टाइमिंग्स जो है वो बिल्कुल पाँच बजे रहती है, ठीक है ना। और टाइमिंग के लिए भी हम What's App Group में ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पे काफी सारे एथिकल हैकर्स आपको मिलेंगे। ग्रुप का लिंक जो है वो भी डिस्क्रिप्शन के अंदर अवेलेबल है, कहीं टेंशन वाली बात नहीं। दोनों लिंक मिल जाएंगे आपको डिस्क्रिप्शन में, जाके एक बार चेकआउट कर लेना, ठीक है। चलिए ठीक है, स्टार्ट करते हैं। बता दूं मेरा लैब सेटअप क्या होने वाला है। अभी मैं kali लिनक्स का 2022 वर्जन यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है ना, और मेटास्प्लॉइटेबल 2 यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ से मैं I F config करके मैं इसका आईपी एड्रेस मैंने निकाल लिया है, जो कि होने वाला है आपके नेटवर्क के अंदर डिवाइसेस का आईपी एड्रेस। हो सकता है ये राउटर का हो सकता है, प्रिंटर का हो सकता है, कि ये स्विचेस का हो सकता है, कि ये किसी फायरवॉल का हो सकता है, किसी एक कोई भी डिवाइस का हो सकता है आईपी एड्रेस, ठीक है ना। तो मेरे लिए अभी टारगेट डिवाइस जो है ना वो है one nine two one sixty eight two two zero dot one twenty eight. It can be a server, it can be a firewall, it can be it can be anything, doesn't matter. Network में कोई भी डिवाइस जिसके पास अपना एक आईपी एड्रेस है, that can be your target, ठीक है। अब करना कि आपको यहाँ पे kali लिनक्स का यूज़ करना है। kali लिनक्स के अंदर आपको सीधे टर्मिनल ओपन करना है, ठीक है ना। आप इस कहाँ स्टार्ट में जाओगे, क्लिक करोगे, nmap ढूंढोगे, कोई मतलब नहीं है। सीधे यहाँ पे जाके इसको प्लस साइन पे दबा दो, थोड़ा बड़ा होता है। nmap टाइप करता हूँ मैं, nmap। उसके बाद फिर क्या करना है आपको, बेसिकली क्या करना है, nmap एक पोर्ट स्कैनिंग टूल है। जैसे कि मुझे नाम समझ में आ रहा है कि एक पोर्ट स्कैन करने के काम आता है, ठीक है ना। तो काली के अंदर टूल चलाना बहुत ही सिंपल है, बहुत सारे लोगों को पता नहीं चलता कि कैसे इसको चलाना है, तो वो थोड़ा सा दिक्कत भरा उनके लिए होता है जो काफ़ी कंफ्यूज कर देते हैं टूल को, काफ़ी सारे ऑप्शन ऐड कर देते हैं। Make it simple, make it lighter, बहुत अच्छे से चलेगा ये। nmap एक पोर्ट स्कैनिंग टूल है। nmap को सीधे कमांड का नाम टाइप करो, स्पेस देके आईपी एड्रेस टाइप कर दो, जो भी आपका आईपी एड्रेस है one nine two one sixty eight two two zero dot one twenty D मेरे सिस्टम का आईपी एड्रेस है, ठीक बात है। आपके नेटवर्क में चल रही जो भी राउटर, स्विचेस, फायरवॉल, जिसका भी आपको चेक करना है कि मुझे इसका चेक करना है कि इसका कोई पोर्ट ओपन है या क्लोज है, या पर्टिकुलर जो पोर्ट ओपन है उसमें कोई वल्नरेबल सर्विस चल रही नहीं चल रही है, अगर आपको ये जानना है तो उसके लिए सिंपल सा कमांड है nmap स्पेस उस सिस्टम का आईपी एड्रेस। ये एक network administrator भी कर सकता है। अगर आप चाहते हैं कि पूरी रेंज डिफाइन करना तो आप यहाँ पे हाइफन टू फिफ्टी फोर कर दो, जो आपका आईपी का रेंज होगा, ठीक है ना। तो वो भी कर दोगे तो पूरा रेंज, पूरा रेंज स्कैन कर देगा। पर अभी मैं करने वाला हूँ, या फिर आप इसको स्लैश ट्वेंटी फोर कर सकते हैं, ठीक है ना, वो भी चल जाएगा आपका। तो इस तरीके से काफ़ी सारे ऑप्शन आपके पास करने के लिए, डिपेंड करता है आपको करना क्या है, ठीक है ना। तो अभी मैं करने वाला हूँ वन ट्वेंटी एट, मेरे पास सिंगल आईपी एड्रेस है। मैं एंटर मारता हूँ क्योंकि इसका बाय डिफॉल्ट पोर्ट स्कैन करने का काम है, तो ये अपना बाय डिफॉल्ट देखेंगे तो पोर्ट स्कैन करके मुझे दे देगा। दे दिया इसने मुझे दो मिनट के अंदर कि भाई मेरे सिस्टम के अंदर इतने इतने पोर्ट ओपन दिख रहा होगा आपको। ट्वेंटी वन मेरा ओपन है, एफ टी पी मेरा ओपन है, सॉरी हाँ एफ टी पी ओपन है, एस एस एच मेरा ओपन है, टेलनेट, टेलनेट मेरा ओपन है, अलग अलग सर्विसेज ने दे दी मुझे। अब क्योंकि ना, क्योंकि पोर्ट ओपन होना ही कोई थ्रेट नहीं होता किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के लिए, बट हाँ वो जो पोर्ट है वो किस कौन सी सर्विस होस्ट कर रखा है, दिख रहा है मेरे सामने सर्विस, वो क्या वो सर्विस जो है वो आउटडेटेड है, that is more important to us, ठीक है ना। तो एक अटैकर जो होता है ना, एक आउटडेटेड सर्विस को ढूंढता है नेटवर्क के अंदर, अगर उसको मिल जाएगा तो भाई उसके बाद उसकी तो झिंगालाला हो जाएगा और फिर आपका नेटवर्क हो सकता है हैक। उससे बचने के लिए सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर को बेसिक प्रैक्टिस करना है, काली लिनक्स चलाएं, नेटवर्क के अंदर एंटर करें, उसके बाद पोर्ट स्कैन मारें, चेक करें सर्विस के लिए। सर्विस के लिए ज़्यादा कोई लोड नहीं करना पड़ता है इसके अंदर, आप डायरेक्टली चाहोगे, जैसे मैं यहाँ पर आया और मैं क्लियर करता हूँ पहले इसको, ठीक है ना, और मैं यहाँ पर आया और मैंने क्या करा, इसके बाद मुझे एस वी का यूज़ कर देना है, स्मॉल एस कैपिटल वी, इतना ही कमांड यूज़ करना है, कोई बहुत बहुत बड़ा कोई काम भी नहीं करना आपको। स्मॉल एस और कैपिटल वी मतलब कि वर्जन को आइडेंटिफाई कर दो भाई कि जो पोर्ट ओपन है उसके वर्जन को आइडेंटिफाई कर दो, इतना ऐसा ही यूज़ करना। एंटर मार दोगे तो आपको पूरा स्कैन चलना शुरू हो जाएगा और आपको दे देगा ये कौन कौन से वर्जन जो है वो अवेलेबल है। दिख रहा होगा, अभी थोड़ा टाइम लेगा क्योंकि वर्जन इनोमरेशन में टाइम लगता है, तो उसलिए थोड़ा टाइम ले सकता है ये, ठीक है ना। ये डिपेंड करता है कितने पोर्ट ओपन है, उसके हिसाब से ये आपको टाइम जो है वो बताएगा, ठीक है ना। आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, बिल्कुल टाइम वेट करा और अच्छा मतलब कि सब्र का फल जो है वो मीठा होता है, और इसी बात पे वीडियो का लाइक तो बनता है। वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट जरूर कर देना कैसी लगी आज की वीडियो, ठीक बात है। तो अब देखो यहाँ पे क्या दे दिया अपन ने कि यहाँ पे आया अपन ने देखा, अपन ने सारे सर्विसेज अपने सामने आ गए, दिख रहा होगा आपको। अपन यहाँ पे I S C bind और बी I N D और फिर अपन two nine four to अपन यूज़ कर रहे हैं, open S H four four point seven P one use कर रहे हैं, इसके अंदर V S F T P D अपन two point three point four use कर रहे हैं। अलग अलग सर्विसेज के अपने बारे में इंफॉर्मेशन आ गई, ठीक है। इसके अलावा एक और कमांड आप कर सकते हैं यूज, अगर आपने बोला कि तपन सर ठीक है ये मेरे सामने आ गई वर्जन आ गए। अब क्या होता है कि अटैकर क्या करेगा, इस आउटडेटेड वर्जन को गूगल पे आके सर्च करेगा, इसके एक्सप्लॉइट ढूंढेगा और फिर आपके सिस्टम को एक्सप्लॉइट करने की कोशिश करेगा। पर अगर उसको यहीं पे आगे रुक जाएगा वो तो फिर उसके आगे बढ़ नहीं पाएगा। लेट सपोज कोई ऐसी सर्विस मिल गई जिसके अंदर उसको वर्जन ही नहीं मिल रहा है तो वो आगे नहीं बढ़ेगा। तो it's security point of view से आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि आपके जो सर्विसेज हैं पहले आप नेटवर्क में देखिए कि कौन कौन सर्विस आपने होस्ट कर रखी, उनके ट्राई करें, उनके वर्जन को आप हाइड कर दें, ये अपन जाके कर सकते हैं आराम से, ठीक है ना। और अगर मान लो इनकेस आपको लगता है कोई आउटडेटेड वर्जन और अपग्रेड करने से अगर वो कुछ सॉल्व हो पा रहा है तो ट्राई करें अपने जो भी सर्विस प्रोवाइडर है आप उसको बोल सकते हैं कि मेरे सिस्टम को अपग्रेड करवा दो आप, या फिर आप भी कर सकते हैं उस चीज़ को, ठीक है ना। तो ये एक बेसिक प्रैक्टिस होती है जो आपको करना चाहिए एज अ सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेटर, एक सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर और एज अ सिक्योरिटी इंजीनियर किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर अगर आप हैं तो। इसके अलावा आपको ये जानना है क्योंकि कंपनी के अंदर इंफ्रा बहुत बड़ा होता है, आपको नहीं पता कि सामने वाला ओएस कौन सा रन कर रहा है, तो उस कंडीशन में जो हम लोग यूज़ करते हैं, एक कमांड है, उसके अलावा हम कर सकते हैं use hyphen capital O, capital O करोगे आप तो ये ओएस के बारे में इंफॉर्मेशन देता है, ठीक है ना, इसे बोलते हैं ऑपरेटिंग सिस्टम। ठीक बात है, वीडियो को लाइक नहीं करा, लाइक कर दो ना भाई, कब तक देखते रहोगे वीडियो, ठीक है ना। तो हाइफन ओ कर दिया अपन ने, आउट अपन ने ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए एंटर मारता हूँ, एंटर मारने के बाद ये स्कैन रन करेगा। अब क्योंकि ओएस की इंफॉर्मेशन निकालना भाई, उसके लिए आपको प्रिविलेज चाहिए, दे, दे दिया इसने रिक्वायर्स रूट प्रिविलेज। तो रूट प्रिविलेज के लिए आप सूडो स्पेस एसयू कर सकते हैं, या फिर आप डायरेक्टली इस कमांड के आगे लगा दो सूडो, और टाइप करना पड़ेगा आपको अपने काली लिनक्स का पासवर्ड। तो मैंने यहाँ पे डाल दिया काली और फिर काली काली और फिर काली काली आंखों वाली हो गई है दो मिनट के अंदर। ओह सॉरी, मेरा इसके अंदर काली नहीं है, ठीक है ना, मैंने चेंज कर दिया क्योंकि स्मार्ट यूजर्स जो है ना वो चेंज कर देते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे मैंने स्कैन करा और मैंने दिखा दिया मेरे को ओएस के बारे में इन्फॉर्मेशन आ गई। उसके अलावा इसमें दो तीन और है, ठीक है ना, यहाँ पे दे दिया रनिंग लाइनक्स के ऊपर रन कर रही है, ठीक है। अब देखो ये तो नॉर्मल कमांड हो गई इसके। इसके अलावा आप एक दो कमांड का और कर सकते हैं जो यूजफुल होते हैं, जो हम इंडस्ट्री में यूज करते हैं। वो कौन कौन से कमांड है, एक आप कर सकते हैं यहाँ पे हाइफन वी हाइफन ए। अब ये करोगे ना, ये इसके लिए आपको वी करने की जरूरत है क्योंकि वी बेसिकली आपको आउटपुट डिस्प्ले करेगा स्कैनिंग के दौरान, ठीक है ना। और वी ए जो है ना, ये सबसे ज्यादा खतरनाक लेवल का, खतरनाक तो नहीं बोलता मैं, बहुत यूजफुल कमांड है, जिसका काम क्या होता है बेसिकली ये सारे काम करता है। आपका ट्रेस रूट कर देगा, उसके बाद आपको वर्जन एनुमरेशन कर देगा, फिर आपको स्क्रिप्ट स्कैनिंग कर देगा। स्क्रिप्ट स्कैनिंग की वजह से ही nmap को बोला जाता है ये एक वल्नरेबिलिटी असेसमेंट सॉफ्टवेयर, ठीक बात है। तो हाइफन ए जो है ना काफी यूजफुल है। अगर आपको जानना है कि हाइफन ए करता क्या है बॉस, तो अपन मुझे तो नहीं पता क्या क्या और करके देगा ये, तो कुछ मत करो, सिंपल सा कमांड टाइप करो nmap स्पेस हाइफन एच, जिसे बोलते हैं अपन हेल्प, और एंटर मारने दिख जाएगा आपको यहाँ पे हाइफन ए आ गया, लास्ट में दे रखा है इसके अंदर। तो दिख रहा होगा भाई बहुत सारे काम करता है। ये क्या करता है, पहले तो आपका इनेबल करेगा ओएस डिटेक्शन, ओएस को डिटेक्ट करेगा ये कि ओएस कौन सा रन कर रहा है, फिर वर्जन डिटेक्ट करेगा ये, फिर स्कैनिंग, स्क्रिप्ट स्कैनिंग करेगा और फिर ट्रेस रूट करेगा। बाद में आपको कि हैकर्स जो है बेसिकली हाइफन ए कमांड का यूज नहीं करते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जनरेट करता है, जिसकी वजह से पकड़ाई में आने के चांसेस जो है ना काफी बढ़ जाते हैं, क्योंकि जब इतना ट्रैफिक जनरेट होगा नेटवर्क के अंदर तो ऑटोमेटिकली आप आइडेंटिफाई कर लोगे कि इस आईपी एड्रेस से ही बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जनरेट हो रहा है। इसकी वजह से वो हाइफन ए का यूज नहीं करते, वो मैनुअल करते हैं वन टू वन, ठीक है ना। जैसे मैंने अभी जैसे लेट सपोज मुझे कोई पोर्ट का सर्विस जानना है, तो वो क्या करेगा कि वो पूरा nmap नहीं चा-, चालू कर देगा। क्या करेगा वो nmap करके यहाँ पे उसने हाइफन ये डाला, उसने आईपी एड्रेस डाला, हाइफन पी कर देगा, 23 कर दिया उसने, हाइफन एस वी कर देगा वो, ठीक है ना। जिसकी वजह से क्या होगा कि बहुत ट्रैफिक बहुत कम सा जनरेट होगा और विद इन अ सेकंड आपको रिस्पॉन्स मिल जाएगा। मुझे बहुत कुछ नहीं करना, दिख रहा है आपको, विद इन अ सेकंड इसने दे दिया मुझे इस पर्टिकुलर सर्विस पे कौन सा, इस पर्टिकुलर सर्विस पे कौन सा वर्जन मेरा रन कर रहा है। तो ऐसे स्मार्ट तरीके से एथिकल हैकर्स जो होते हैं ना वो पेन टेस्ट करते हैं और इसकी वजह से डिटेक्शन नहीं हो पाता, फायरवॉल पकड़ नहीं पाता और ट्रैफिक जनरेट नहीं होता और सारे उनके काम हो जाते हैं। सिक्योरिटी एडमिनिस्ट्रेटर को भी ये यही काम करना चाहिए ताकि वो चेक कर सके कि भाई कोई हैकर हैक करे उससे पहले मैं आइडेंटिफाई कर लूँ मेरे सिस्टम में क्या क्या वीकनेसेस है। तो ये चीज़ हमारा इसके लिए था। उसके अलावा अगर आप इसको हाइफन वी के लिए साथ में करते हैं, हाइफन वी और sorry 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 hyphen V और हाइफन एक और कमांड था ए, ठीक है ना, हाइफन वी और हाइफन ए करते तो उस कंडीशन में भाई ये बहुत ज़्यादा ट्रैफिक जनरेट करेगा, जिसकी वजह से आपको काफ़ी सारा थोड़ा टाइम रुकना पड़ेगा। दिख रहा होगा पोर्ट सारे ओपन दिखा दिया। अब ये वी की वजह से ही आउटपुट दिखा रहा है, वरना क्या होता है कि ये पूरा स्कैन कर देगा एकदम से आउटपुट दिखाएगा, पर वी कर दिया अपन ने तो वर्बोस, वर्बोसिटी के लिए होता है, तो वो सामने ही प्रिंट कर रहा है, आपको दिखा रहा है स्क्रीन पे, ऐसा ऐसा कुछ होता है, ठीक है ना। तो बहुत बहुत इंटरेस्टिंग टूल है। nmap के ऊपर पूरा चाहो तो आप 4 से 5 दिन बिता सकते हैं, और इतने सारे कमांड से बहुत सारी चीज़, और सब कमांड के अंदर स्पेसिफिक कोई ना कोई मकसद है हर एक कमांड का, तो इसलिए nmap बहुत अच्छा टूल है। इवन आप इसको अपने रिज्यूम में ऐड कर सकते हैं, इतना बढ़िया टूल है ये, ठीक है ना। ये वर्ल्ड के टॉप 10 टूल के अंदर भी इसको हम काउंट करते हैं, और ये फास्ट पोर्ट स्कैनिंग टूल भी कहते हैं हम इसको। दिख रहा होगा कितनी डिटेल में इन्फॉर्मेशन दिया, इतनी डिटेल में कोई भी पोर्ट स्कैनर आज की तारीख में कोई स्कैन करके नहीं दे रहा है आपको, ठीक है। तो इस टूल का यूज़ करें। सिक्योरिटी एनालिस्ट जो हैं, जितने भी सिक्योरिटी एनालिस्ट हैं, network administrator हैं, सिस्टम administrator हैं, एथिकल हैकर हैं, बिगिनर्स हैं, वो सब इस टूल का यूज़ करें और आइडेंटिफाई कर सके अपने नेटवर्क में थ्रेट्स कौन कौन से और कौन कौन सी सर्विसेज आउटडेटेड हैं, ताकि उसको सही करें और कोई हैकर आपको हैक ना कर सके। वीडियो को ज़्यादा लंबी नहीं करने वाला, वीडियो को यहीं खत्म करूंगा मैं। अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना कैसी लगी वीडियो, और उसके अलावा कोर्स करना है हमारे साथ में तो वन टू वन कोर्स करने के लिए फॉर्म जो है चैट बॉक्स में मैंने दे रखा है। अगर आपको हमारी यहाँ की फ्री क्लासेस ज्वाइन करनी है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पर जो चल रही है, Cyber Kaksha हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है भाई। अगर आप नहीं पता चल रहा आपको तो डायरेक्टली यहाँ पे जाओ, यहाँ जाके आप नीचे जाओगे, हमारे चैनल के ऊपर नीचे जाओगे आपको तो Cyber Kaksha वाला मिल जाएगा। इसके ऊपर लाइव क्लासेस चालू है, बिल्कुल लाइव क्लासेस चालू है आपके, और डेली यहाँ पे चल रही है, मतलब एक दिन एक, एक दिन छोड़ो एक दिन हो सकता है, वैसे रेगुलर चल रही दिख रहा होगा आपको। आज भी इसके ऊपर आया है, और काली की भी सीरीज चालू हो गई है वहाँ पे, तो काली भी नहीं, आप काली लिनक्स भी आप वहाँ पे जाके सीख सकते हैं। तो ये सब चीज़ें चालू है, जाके सब्सक्राइब कर लेना। इसके ऊपर इसका जो क्लास का नोटिफिकेशन रहता है वो हमने What's App Group में डाल रखा है, ठीक है ना। What's App Group में आपको मिल जाएगा, वो करने के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में ही लिंक मिल जाएगा व्हाट्सअप का, जाके ज्वाइन कर लेना व्हाट्सअप वाले ग्रुप को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, इस वीडियो के लिए इतना ही। Thank you, nice take care, bye, good night, शब्बा खैर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, बाय।